स्टूडेंट आप भी 2024 में board exam देने वाले हैं और आपका भी सपना है भाई गणित में आपको क्या मिले, 70 में 70 नंबर मिले। तो इसको ध्यान से देखिएगा, चूंकि आपके सामने आ गया, देख सकते हैं 822 जेड जेड क्या हुआ, वायरल पेपर आपके सामने आ गया और ऐसा ही पेपर आपके सामने आने वाला, चाहे आप किसी भी जिले से पढ़ते हो, चाहे आपके सामने कोई भी स्टेट आ जाए, ये पेपर आपका लड़ने वाला है। बहुत सारे प्रश्न इसके क्या होंगे आपके board exam में लड़ने वाले। इस वीडियो को बिल्कुल आपको स्किप नहीं करना है, चूंकि ऐसा ही पेपर आपके सामने आने वाला। और देख सकते हैं यहाँ पे आपको पूर्णांक दिया गया है 70 नंबर। आप इसमें आपको बता दो कि इस पेपर का क्या है, पार्ट का वीडियो, Part–1 का वीडियो ऑलरेडी मैंने डाल दिया है। इस पर का मैंने जो 20 एमसीक्यू आपके आएंगे उसका भी सोल्यूशन मैंने करा दिया। प्रश्न नंबर 1 में जो भी प्रश्न आते हैं, 6 तक के प्रश्न आते हैं, उसका भी सोल्यूशन मैंने करा दिया है। वीडियो में मैं बता दूं कि प्रश्न नंबर 2 से लेके 5 तक के प्रश्नों को मैं क्या करूंगा, सोल्व कराऊंगा। और ये जो प्रश्न है काफी इंपॉर्टेंट है और यही प्रश्न होते हैं जो board exam में स्टूडेंटों को नहीं समझ में आते हैं। देखते हैं आसानी से आपको बताने वाले हैं। और इसको स्टार्ट करता हूं और प्रश्न नंबर 2 से लेके अन्य जो भी प्रश्न होंगे सबका मैं सोल्यूशन कराने वाला हूं।
तो यहाँ Part–2.
देखिए प्रश्न नंबर आप 2 दिखाई दे रहा है, निम्नलिखित में से 5 खंडों के कीजिए, यानी 5 प्रश्न आपको दिया गया है प्रश्न नंबर 2 में। तो इसी प्रश्नों का आपको सोल्यूशन कराने वाला हूं। देख सकते हैं बिल्कुल इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बिल्कुल ध्यान से आपको देखना है। यहाँ देखिए आपको प्रश्न नंबर 2 दिखाई दे रहा होगा। प्रश्न नंबर 2 का क वाला प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट, इसको ध्यान से देखिएगा। प्रश्न दिया गया है कि 2 अंकों से बनी एक संख्या उसके अंकों को उलटने पर बनी संख्या का योग 66 है। यदि संख्या के अंकों अंतर 2 है तो संख्या ज्ञात करना है। यानी जानते हैं कि 2 अंकों की संख्या में एक दहाई का अंक होता है, एक इकाई का अंक होता है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको मानना पड़ेगा कि माना, यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, सिंपली लिखेंगे कि माना, यहाँ पे लिखना है माना दहाई का अंक यक्स तथा इकाई का अंक वाई है। इकाई का अंक यहाँ पे लिखेंगे वाई है। सिंपली आपको मान लेना, आप चाहे तो दहाई के अंक को वाई मान सकते हैं और इकाई का अंक को एक्स मान सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे चलिए, इसके बाद से आपको लिखना है कि 2 अंकों की संख्या, यहाँ पे लिखना है 2 अंकों की संख्या, आपको लिखना है 2 अंकों की संख्या। तो 2 अंकों की संख्या का फार्मूला होता है 10 गुणे दहाई का अंक प्लस इकाई का अंक। क्या होता है, 10 गुणे दहाई का अंक प्लस इकाई का अंक होता है। तो देखिए 10 गुणे दहाई का अंक कितना है, यक्स है, और इकाई का अंक कितना है, वाई है। तो इसको हमने लिख लिया, गुणा करेंगे तो हो जाएगा दस एक्स प्लस क्या हो जाएगा, वाई। और यहाँ पे आपको दिया गया कि अंकों का स्थान बदलने पर, यानी अंकों का स्थान उलटना है, तो यहाँ पे इसको उलट के भी लिख लेते हैं। यहाँ पे लिखते हैं अंकों का स्थान उलटने पर बनी संख्या, अंकों का स्थान उलटने पर बनी संख्या। तो अंकों का स्थान उलटने का मतलब होता है कि आपको दहाई के जगह पे इकाई का अंक लिखना है और इकाई के जगह पे दहाई का अंक लिखना है, यानी दस गुणे आपका हो जाएगा वाई और प्लस हो जाएगा यक्स, यानी कितना हो जाएगा दस वाई प्लस क्या हो जाएगा यक्स हो जाएगा। सिंपल फंडा है कि यहाँ पे क्या करना है, इकाई के जगह पे दहाई को लिखना है और दहाई के जगह पे क्या करना है, आपको इकाई का लिखना है। तो हमारे पास ये दो संख्या मिल गया। अब यहाँ पे लिखिएगा प्रथम शर्त से, आपको लिखना है प्रथम शर्त से, आप चाहे तो प्रश्नानुसार भी लिख सकते हैं। देखिएगा प्रथम शर्त आपका क्या कह रहा है, तो ध्यान से देखिए, कह रहा है कि दो अंकों से बनी एक संख्या है, उसके अंकों को उलटने पर बनी संख्या का योग कितना है, छाछठ है, यानी इन दोनों संख्याओं का जो योग होगा कितना होगा, छाछठ होगा। तो यहाँ पे देखिएगा हमारे सामने पहला संख्या कितना है, दस यक्स प्लस वाई और प्लस अंकों का स्थान उलटने से जो संख्या बन रही है उसको भी जोड़ना है, तो दस वाई प्लस यस, दस वाई प्लस क्या हो जाएगा यक्स बराबर कितना दिया गया है, छाछठ दिया गया है, ये हमारे प्रश्न में दिया गया है। और यहाँ पे देखिए दस एक्स और एक एक्स जोड़ेंगे तो ग्यारह एक्स होगा, उसी प्रकार दस वाई और वाई जोड़ेंगे तो ग्यारह वाई हो जाएगा, तो यहाँ पे हो जाएगा ग्यारह एक्स प्लस यहाँ पे हो जाएगा ग्यारह वाई और बराबर का आपका हो जाएगा छाछठ। यहाँ से देख सकते हैं सिंपली हम ग्यारह कॉमन ले लेते हैं, तो ग्यारह कॉमन लेंगे तो एक्स प्लस वाई और बराबर यहाँ पे कितना हो जाएगा छाछठ हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए ग्यारह गुणा है तो इधर जाएगा तो भाग होगा, यानी ग्यारह छह के कितना हो जाएगा छाछठ, यानी एक्स प्लस वाई बराबर आपका छह हो जाएगा। समीकरण नंबर हमारा क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा। आपको समझ में आ रहा होगा कुछ नहीं किया गया, हमने दो अंकों की संख्या निकाला है, फिर उलटने से बनी संख्या को निकाला है, फिर दोनों का योगफल हमको दिया गया है छाछठ, तो यहाँ पे छाछठ हमने लिखा है, फिर इसको सॉल्व किया तो यहाँ प्लस वाई बराबर छह आ गया। और यहाँ पे लिखेगा द्वितीय शर्त से, आपको लिखना है द्वितीय शर्त से। तो देखिए दूसरा भी आपको शर्त दिया गया है। देखिए दूसरा शर्त आपको लिखा है कि यदि संख्या के अंकों का अंतर दो है, संख्या के अंकों का अंतर दो का मतलब क्या हो गया, x माइनस वाई बराबर दो, यानी ये दिया हुआ है x माइनस वाई बराबर दिया है दो, समीकरण नंबर आपका दो हो गया। बस कुछ नहीं करना है, बस इन दोनों समीकरणों को आपको हल करना है। तो हम क्या करते हैं, समीकरण एक और समीकरण दो को जोड़ लेते हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे समीकरण एक प्लस समीकरण दो से, तो ऊपर नीचे हम लिखते हैं यहाँ पे, तो हमारा दिया गया x प्लस वाई बराबर का छह और ये दिया गया x माइनस वाई बराबर का दो, जोड़ते हैं तो चिन्ह में कोई परिवर्तन हम लोग नहीं करते हैं, आपको याद रखना है। तो y से y cut जाएगा, ये हो जाएगा टू एक्स बराबर कितना हो जाएगा छह दो आठ, और ये गुणा है इधर जाएगा तो भाग होगा, तो x बराबर कितना हो जाएगा आपका चार हो जाएगा। x की वैल्यू कितना निकल गया, चार निकल गया। इसी प्रकार y की मान निकालिए तो को चाहे एक में भर दीजिए चाहे दो में भर दीजिए। तो हम क्या करते हैं समीकरण एक में भर लेते हैं, तो समीकरण एक कितना है, x प्लस वाई बराबर छह है, तो यहाँ पे x की जगह पे कितना हो जाएगा चार हो जाएगा, तो यहाँ पे हो जाएगा चार प्लस वाई बराबर छह, यानी y बराबर हो जाएगा छह माइनस चार और y बराबर यहाँ पे हो जाएगा दो। ये हमारा क्या हो गया, x और y की वैल्यू निकल गया, यानी दहाई का अंक कितना है चार है और इकाई का अंक कितना है दो है। अब हमें संख्या निकालना है तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं संख्या बराबर, संख्या बराबर क्या था, दस गुणे दहाई का अंक प्लस इकाई का अंक, यानी हमारे पास संख्या था दस एक्स प्लस वाई, यही ना संख्या था। यहाँ पे मैं दिखा भी देता हूँ, यहाँ पे देखिएगा जो हमने संख्या माना था वो क्या था, दस एक्स प्लस वाई था। तो यहाँ पे वैल्यू को पुट करिए तो यहाँ पे देखिएगा दस गुणे एक्स की वैल्यू कितना है, चार है, तो यहाँ पे हो जाएगा दस गुणे चार प्लस यहाँ पे दो, और ये हो जाएगा चालीस प्लस दो, और चालीस और दो जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा बयालीस, वो संख्या कितना हो जाएगा बयालीस हो जाएगा। तो यही इसका आंसर हो जाएगा। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा, काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको ध्यान से देखिएगा। एक बार पूरा प्रश्न मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ। तो यहाँ पे देख लीजिए, सिंपली हमने क्या किया था, यहाँ पे इकाई और दहाई का अंक माना था, यहाँ पे दो अंकों की संख्या, फिर उलटने से बनी संख्या को निकाला था। प्रथम शर्त तो इन दोनों को जोड़ा था तो हमारे पास यही इक्वेशन आया था। द्वितीय शर्त हमको दिया था अंतर, तो यहाँ पे हमने ये लिखा है, फिर दोनों समीकरण को जोड़ा गया है, जोड़ने के बाद से हमारे पास एक्स और वाई की वैल्यू निकाला है, फिर यहाँ पे सिंपली हमने क्या किया, यहाँ पे पुट कर दिया है और आंसर हमारा आ गया है। आई होप आपको ये प्रश्न समझ में आ रहा होगा। एक एक प्रश्न समझ में आएगा, इस वीडियो को बिल्कुल आपको स्किप नहीं करना है क्योंकि वायरल पेपर है और इन प्रश्नों को बिल्कुल ध्यान से आपको देखना है। तो चलिए आपको कराते हैं प्रश्न नंबर दो का ख वाला प्रश्न। देखिए आपको प्रश्न नंबर दो का ख वाला भी प्रश्न दिखाई दे रहा है, काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। यहाँ पे कह रहा है कि दस सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त की कोई जीवा केंद्र पर एक समकोण आंतरित करती है तो निम्नलिखित का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो यहाँ पे आपको संगत लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल निकालना है और संगत दीर्घ वृत्तखंड का क्षेत्रफल निकालना है। ये चार नंबर आपको मिलेगा। तो सबसे पहले आपको हम फिगर दिखा देते हैं, कुछ इस तरह से क्या करना आपको फिगर बनाना है। दिया गया है कि जो त्रिज्या है दस सेंटीमीटर का है, ठीक है ना। यहाँ पे जो कोण बन रहा है केंद्र पे वो नब्बे अंश का बन रहा है। यहाँ पे जो आप छायांकित भाग देख रहे हैं यही क्या है, लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल है, और बाकी जितना भी पार्ट बचेगा सब क्या हो जाएगा, दीर्घ वृत्तखंड का क्षेत्रफल हो जाएगा। तो इसका सिंपल कंसेप्ट होता है, आप सभी जानते हैं कि यहाँ तक पूरा जो आकृति आप देख रहे हैं ओ ए पी बी, इसको बोलते हैं त्रिज्यखंड। तो अगर हम क्या करें, त्रिज्यखंड के क्षेत्रफल में से इस पूरे क्षेत्रफल में से अगर इस त्रिभुज का क्षेत्रफल माइनस कर देंगे तो हमारे पास क्या होगा, लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल निकल जाएगा। तो सिंपली हमारा क्या होता है, यही फंडा होता है। तो सबसे पहले ना हम एक एक करके सबका मान निकाल लेते हैं। सबसे पहले हम क्या करते हैं, त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल निकालते हैं। तो यहाँ पे हम लिखेंगे त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल, यहाँ पे लिखा जाएगा त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल। तो देखिए इसके लिए एक फार्मूला होता है, त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल का फार्मूला होता है थीटा बटा तीन सौ साठ और यहाँ पे होता है पाई आर स्क्वायर. ये हमारा क्या होता है, फार्मूला होता है त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल का। तो सिंपली यहाँ पे वैल्यू को क्या करना है, आपको पुट करना है। तो यहाँ पे हम यहाँ से सॉल्व करते हैं, बराबर थीटा की वैल्यू आपको कितना दिया गया है, 90 डिग्री है, तो यहाँ पे 90 अंश हो जाएगा बटा आपका हो जाएगा 360 और पाई की वैल्यू हम एक तीन दशमलव एक चार रख लेते हैं, गुणे आर की वैल्यू हो जाएगा दस का स्क्वायर और ये कट जाएगा, नौ चौको छत्तीस हो जाएगा और यहाँ पे हमारे पास हो जाएगा एक बटा चार गुणे तीन दशमलव एक चार गुणे ये हो जाएगा दस गुणे दस स्क्वायर का मतलब हम इसको दो बार ही सिंपली लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे देखिए कट भी सकता है, दो से काटिए तो दो दूना चार हो जाएगा और यहाँ पे दो पच्चे दस हो जाएगा। फिर दो से काटिए तो दो पच्चे कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा, यानी आपके पास हो जाएगा तीन दशमलव एक चार गुणे ये हो जाएगा पच्चीस। और सिंपली इसी का क्या करना है, हमें गुणा करना है, तो गुणा हमारे सामने आएगा अठहत्तर दशमलव पांच। तो ये अठहत्तर दशमलव पांच सेंटीमीटर स्क्वायर क्या हो जाएगा, त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल हो जाएगा। इसी प्रकार हमें क्या करना है, इस त्रिभुज का क्षेत्रफल भी क्या करना है, निकालना है। तो यहाँ पे लिखते हैं त्रिभुज, यहाँ पे आपको लिखना है त्रिभुज ओ ए बी का क्षेत्रफल, ठीक है ना। तो ओ ए बी का क्षेत्रफल का हमारा जो फार्मूला हो जाएगा, ये जो फार्मूला होता है, चूंकि यहाँ पे जो त्रिभुज बन रहा है समकोण त्रिभुज बन रहा है, और समकोण त्रिभुज के लिए फार्मूला होता है एक बटा दो आधार गुणे ऊंचाई। तो क्या होता है, एक बटा दो आधार गुणे हमारा ऊंचाई। तो यहाँ पे देखिएगा आधार कितना है, ओ ए है, और ऊंचाई कितना है, ओ बी है। आप किसी को भी ले सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। यहाँ पे इसको आप आधार ले लीजिए, इसको ऊंचाई ले लीजिए, इसको आधार ले लीजिए, इसको ऊंचाई ले लीजिए, तो कोई लेंगे इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। चूंकि दोनों वैल्यू क्या है, सेम है, और दोनों हमारा क्या है, त्रिज्या है। तो यहाँ पे वैल्यू को पुट करिए तो यहाँ पे हो जाएगा एक बटा दो, ये भी दस है, ये भी दस है, यानी आपका हो जाएगा दो पचे दस, यानी पांच में कितना हो जाएगा पचास सेंटीमीटर स्क्वायर। तो यहाँ पे कितना हो गया पचास सेंटीमीटर स्क्वायर आपका क्या हो गया, यहाँ पे त्रिभुज का क्षेत्रफल हो गया। अब हमें निकालना है लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल, तो यहाँ पे लिख लीजिए लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल, लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल बराबर, आप लोग लिख लीजिएगा इसका फार्मूला यहाँ पे ऐसे लिखेंगे कि त्रिज्यखंड ओ ए पी बी का क्षेत्रफल माइनस त्रिभुज ओ ए बी का क्षेत्रफल। तो इसको आप लोग लिख लीजिएगा, मैं डायरेक्ट यहाँ पे वैल्यू को भर देता हूं कि लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल कैसे निकालना है कि त्रिज्यखंड के क्षेत्रफल में से हम लोग त्रिभुज का क्षेत्रफल माइनस कर रहे हैं। तो त्रिज्यखंड का हमारा आया अठहत्तर वाला अठहत्तर दशमलव पांच और माइनस हम त्रिभुज के करेंगे पचास, और जैसे ही आप लोग माइनस करेंगे अठहत्तर दशमलव पांच में से जब पचास माइनस करेंगे तो आपके पास बचेगा अट्ठाईस दशमलव पांच सेंटीमीटर स्क्वायर। यही क्या हो जाएगा, पहला आंसर हो जाएगा। यानी लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल कितना हो गया, अट्ठाईस दशमलव पांच सेंटीमीटर स्क्वायर। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। चलिए यहाँ पे एक चीज और पूछा हुआ आप लोग देख सकते हैं कि हमसे लघु का भी पूछा हुआ है और दीर्घ का भी पूछा हुआ है। देख रहे हैं ना, यहाँ पे दीर्घ का भी पूछा हुआ है। तो दीर्घ का निकालने के लिए देखिए क्या फार्मूला होता है। दीर्घ का मतलब हो गया यहां से जो ऊपर देख रहे हैं ना, ये त्रिभुज को छोड़ के, ये लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल छोड़ के बाकी जितना भी क्षेत्रफल है उसे बोलेंगे दीर्घ वृत्तखंड। तो यहाँ पे सिंपल कंसेप्ट है कि वृत्त के क्षेत्रफल में से क्या कीजिए, आप लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल घटा दीजिए, यानी पूरे वृत्त के क्षेत्रफल में से अगर लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल हम माइनस कर देंगे तो जो हमारे पास वैल्यू बचेगा वही क्या हो जाएगा, दीर्घ वृत्तखंड का क्षेत्रफल। तो यहाँ पे ना हम लोग यहाँ पे लिख लेते हैं दीर्घ वृत्तखंड का क्षेत्रफल, दीर्घ वृत्त खंड का क्षेत्रफल बराबर वृत्त का क्षेत्रफल, आप चाहें तो लिख भी सकते हैं। तो वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर, इसमें से माइनस करना है लघु वाले का, लघु कितना है अट्ठाईस दशमलव पांच है, यहाँ पे पाई की वैल्यू हो जाएगा तीन दशमलव एक चार और गुणे यहाँ पे आर की वैल्यू दस होगा, यहाँ पे आर की वैल्यू दस दिया है, स्क्वायर है तो यहाँ पे कितना हो जाएगा दस दाम में सौ माइनस आपको हो जाएगा अट्ठाईस दशमलव पांच और यहाँ पे देखिए सिंपली जब सौ से गुणा करेंगे तो तीन सौ चौदह और माइनस हो जाएगा अट्ठाईस दशमलव पांच, यानी तीन सौ चौदह में से हमें क्या करना है दशमलव पांच घटाना है, तो हमारे पास आएगा दो सौ पचासी दशमलव पांच सेंटीमीटर स्क्वायर। तो यही आपका आंसर हो जाएगा दो सौ पचासी दशमलव पांच ही हमारा क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर हो जाएगा। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। चलिए पूरा प्रश्न एक बार दिखा देते हैं। सिंपली आपको कंसेप्ट को याद रखना है कि किसके क्षेत्रफल में से किसके क्षेत्रफल को घटाएंगे तो क्या मिलेगा। अगर ये चीजें आपको पता है, फार्मूला पता है, तो बिल्कुल आसानी से इस प्रश्नों का सोल्यूशन कर सकते हैं। और जहां तक मुझे पता है कि आपको ये प्रश्न समझ में आ गया होगा। प्रश्न समझ में आया तो एक बार वीडियो को लाइक कर देंगे, चैनल पर यदि नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, क्योंकि मेरे पास क्या है सभी विषयों के साथ सात सेट क्या है वायरल पेपर है, और इन सातों सेटों का अगर सोल्यूशन कर लेते हैं प्रत्येक विषय का तो आपको पंचानवे परसेंट नंबर पाने से कोई नहीं रोक सकता है। तो चलिए आपको ग नंबर का प्रश्न कराते हैं। देखिए ना आपको दूसरा का ग वाला भी प्रश्न दिखाई दे रहा होगा, काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। चार नंबर का ये प्रश्न है। प्रश्न कह रहा है कि भूमि के एक बिंदु से बीस मीटर ऊंचे भवन के शिखर पर लगी एक संचार मीनार के तल और शिखर के उन्नयन कोण क्रमशः पैंतालीस और क्या है साठ अंश है, तो मीनार की ऊंचाई आपको बताना है। तो चलिए इसका भी हम लोग क्या करते हैं सोल्यूशन कर लेते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले फिगर देखिए, आपको फिगर दिखाई दे रहा होगा स्क्रीन पे, बगल में आपको प्रश्न दिखाई दे रहा होगा। प्रश्न में क्या कह रहा है कि क्या मानना है आपको लिखना है। सिम यहाँ पे आप कुछ नहीं करना है, आपको लिखना है कि माना टावर, माना यहाँ पे लिखेंगे मीनार की ऊंचाई, आपको लिखना है मीनार की ऊंचाई यच मीटर है। आपको सिंपली जो भी आपसे पूछता है उसको सबसे पहले आपको मान लेना है और मानने के बाद से आपको एक एक त्रिभुज को उठाना है। तो सबसे पहले हम एबीसी को ले लेते हैं जिसमें पैंतालीस अंश का कोण बन रहा है, तो यहाँ पे लिखेंगे त्रिभुज एबीसी में। तो देखिए इसी में ध्यान देंगे तो हमारे पास क्या है लंब है और आधार है, तो लंब और आधार में क्या होता है टेन काम करता है। तो यहाँ पे आपको लिखना है टेन थीटा, यहाँ पे लिखना है तो थीटा के जगह पे आपका पैंतालीस है, टेन थीटा बराबर होता है लंब बटा आपका आधार होता है। तो लंब कितना है बीस है और आधार कितना है वाई है, और टेन पैंतालीस अंश की वैल्यू वन होता है, बराबर आपको हो जाएगा बीस बटे वाई, यानी वाई बराबर सिंपली यहाँ पे हो जाएगा बीस। इसको बना लीजिए समीकरण नंबर एक, यानी यहाँ से क्या हो गया y की वैल्यू निकल गया बीस, इसको बना लिए समीकरण नंबर एक। और इसी प्रकार आपको लेना है बड़े वाले त्रिभुज में ए बी डी में, क्या लेना है ए बी डी में लेना है। तो यहाँ पे लिखते हैं त्रिभुज ए बी डी में। तो एबीडी में देखिएगा हमारा जो लंब होगा, यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, जो बीडी की वैल्यू हो जाएगा 20 प्लस एक्स होगा और आधार हमारा वाई रहेगा। तो यहाँ पे लिखेंगे टेन और थीटा की वैल्यू 60 अंश है और बराबर हो जाएगा 20 प्लस एक्स बटे हमारा हो जाएगा वाई और टेन साठ अंश की जो वैल्यू आपका होता है आप सभी को पता है कणी में तीन होता है, बराबर 20 प्लस एक्स बट्टा क्या हो जाएगा वाई। यहां तक आपको समझ में आ रहा होगा। तो वाई के जगह पे हम लोग क्या करते हैं 20 रख लेते हैं। यहाँ पे लिखेगा समीकरण एक से, समीकरण एक से यानी समीकरण एक से हम लोग क्या कर रहे हैं, यहाँ पे वैल्यू को रख रहे हैं 20 प्लस एक्स, एक्स का मान निकालना है, वाई के जगह पे आपको हो जाएगा 20, यहाँ पे बटे एक कर लीजिए और यहाँ पे इसके सामने आप लिख लीजिएगा, ये समीकरण एक से आप इसके सामने लिख लीजिएगा, ठीक है ना। चलिए तो ये गुणा करेंगे तो हो जाएगा 20 प्लस एक्स बराबर हो जाएगा 20 करणी में तीन और इसको इधर पक्षांतर करिए तो यक्स बराबर आपका सिंपल यहाँ पे क्या हो जाएगा 20 करणी में तीन माइनस का 20 यानी x बराबर आपका कितना हो जाएगा 20 कॉमन ले लीजिए तो यहाँ पे कितना हो जाएगा आपका करणी में तीन माइनस वन मीटर, यही आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। चूंकि मीनार की ऊंचाई आपने यक्स माना था और एक्स की वैल्यू आ गया 20 करणी में तीन माइनस वन, यही आपका क्या है करेक्ट आंसर है। तो कुछ नहीं करना है, बस आपका दोनों त्रिभुजों को एक एक करके लेना है। आपको सामने पहला त्रिभुज लेंगे तो पहला समीकरण बनेगा और दूसरा त्रिभुज उठाएंगे तो दूसरा समीकरण बनेगा। बस सिंपली यहाँ पे क्या करना है, वैल्यू को पुट करना है, दोनों समीकरणों को हल करना है, आंसर आपके सामने आ जाएगा। I hope आपको समझ में आ गया होगा। चलिए इसके बाद से नेक्स्ट प्रश्न आपको करा देते हैं। देखिए आपके सामने दूसरा का घ वाला भी प्रश्न दिखाई दे रहा होगा। यहाँ पे आपका काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न दिया गया है। इस बारंबारता सारणी के माध्यम से क्या करना आपको माध्य निकालना है। तो यहाँ पे देखिए वर्ग अंतराल आपको दिया गया है, यहाँ पे बारंबारता ये सत्तर है, आप लोग ध्यान दीजिएगा। करते हैं ना इसको प्रत्यक्ष विधि से क्या करते हैं सॉल्व करते हैं। तो प्रत्यक्ष विधि में हमें कुछ नहीं करना है, हमें चार कॉलम बनाना है। पहला जो हमारा कॉलम होगा वर्ग अंतराल का होगा, दूसरा बारंबारता का, तीसरा हमारा मध्यमान का और चौथा हमारा होता है आपका बारंबारता गुणे मध्यमान। सिंपली क्या हो जाएगा हमारा आंसर आ जाएगा। तो चलिए आपको पूरा का पूरा सोल्यूशन करके दिखा देते हैं। लेकिन आपको कुछ इस तरह का कॉलम बनाना है, जैसे सीआई का मतलब होता है क्लास इंटरवल, इसका मतलब होता है वर्गांतराल, एफ का मतलब होता है फ्रीक्वेंसी यानी बारंबारता और एक्स को हम लोग मध्यमान कहते हैं। तो सबसे पहले आपको जो वर्गांतराल दिया गया उसको लिख लेना है, जो बारंबारता दिया गया उसको लिख लेना है। देन उसके बाद से आपको मध्यमान, मध्यमान का मान का मतलब होता है निम्न सीमा प्लस उच्च सीमा बटे दो, यानी इन दोनों को वर्गांतरालों को जोड़ के दो से भाग करना है। तो जीरो और दस को जोड़ेंगे तो दस होगा और दो से भाग करेंगे तो पांच होगा। जैसे देखिएगा बीस और दस को जोड़ेंगे तो तीस होगा, आधा करेंगे तो पंद्रह होगा। तो वर्ग अंतरालों का क्या करना है आपको माध्य निकाल लेना है। सिंपली हमारा क्या हो जाएगा एक्स की वैल्यू हो जाएगा और फिर दोनों का आपको मल्टीप्लाई कर देना है यानी गुणा कर देना है। तो यहाँ पे देखिए ये दो वैल्यू आपको पेपर में देगा, बस आपको इसको निकालना है, इनको जोड़ के आधा करके आपको लिख लेना है और इन दोनों का गुणा करना है। तो सिंपली देख सकते हैं जैसे दस गुणे पांच हमने किया है पचास आया है, चौदह गुणे पंद्रह किया गया है दो सौ दस आया है। तो इस तरह से क्या करना है इन दोनों का आपको गुणा करके लिख लेना है और लास्ट में ना आपको क्या करना है जो फ्रीक्वेंसी दिया रहेगा एफ की वैल्यू रहेगा उन सबको जोड़ लेना। तो इसको बोलते हैं सिग्मा एफ, यानी इन सबको जोड़ेंगे तो एक सौ आठ आएगा और, और यहाँ पे जो हमने एफ इंटू एक्स किया यानी इन दोनों का गुणा किया, इसको भी क्या करना आपको जोड़ना है। तो इसको जब गुणा करके जोड़ेंगे तो इसको बोलते हैं सिग्मा एफ इंटू एक्स। तो यहाँ पे देखिए हमने जोड़ा है तो यहाँ पे 108 आया है और इसको हमने जोड़ा है तो 4440 आया है। तो यहाँ पे देखिएगा समांतर माध्य का फार्मूला आपका होता है, फार्मूला होता है सिग्मा एफ इंटू एक्स बटे सिग्मा एफ। तो यहाँ पे जो वैल्यू आया है आपका 4440 बटे 108 और यहाँ पे सिंपली क्या करना है, इसी को काटना है। जब इसको भाग करेंगे तो आपका आएगा इकतालीस दशमलव एक एक, यही क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। तो कुछ नहीं करना है, बस ये साड़ी आपको बनाना है, ध्यान से देख लीजिएगा। बनाने के बाद से सिंपली फ्रीक्वेंसी को जोड़ना है और एफ इंटू एक्स को जोड़ना है। जोड़ने के बाद से सिंपली आपको भाग कर देना है, यही आपका आंसर हो जाएगा। और जहां तक मुझे पता है कि आपको ये प्रश्न समझ में आ गया होगा, पूरा का पूरा पीडीएफ आपको ग्रुप में सेंड कर दिया जाएगा। अगर आपको सभी विषय को वायरल पेपर और इसका सोल्यूशन का पीडीएफ चाहिए तो लिंक डिस्क्रिप्शन में हमारे ग्रुप को ज्वाइन करिए। चलिए आपको कराते हैं नेक्स्ट प्रश्न। देखिए आपके सामने वायरल पेपर का अगला प्रश्न यानी दूसरा में जो अंग नंबर का प्रश्न आपको दिया गया है, ये प्रायिकता से प्रश्न दिया गया है। यहाँ पे कह रहा है कि एक थैले में छह लाल, आठ काली, चार सफेद गेंदे हैं, इनमें से एक गेंद अधिकतर निकाला जाता है, तो क्या प्रायिकता है कि निकाली गई गेंद काली नहीं होगा। तो सबसे पहले देखिए इसका एक फार्मूला होता है। यहाँ पे सबसे पहले काली गेंद आने की प्रायिकता निकाल लीजिए, काली की प्रायिकता आप निकाल लीजिए। फिर यहाँ पे पूछ रहा है कि काली गेंद नौ आने की प्रायिकता नौ, तो वहां पे क्या करना है आपको वन में से काली गेंद आने की प्रायिकता को घटाएंगे तो आपका आंसर हो जाएगा। तो चलिए इसका सोल्यूशन आपको सबसे पहले करा देते हैं। यहाँ पे देखिएगा सबसे पहले लिखना है कुल गेंद, आपको लिखना है कुल गेंद। कुल गेंद कितना हो रहा है तो देखिएगा छह लाल है, आठ काली है, चार सफेद है। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा छह चार दस, आठ अठारह हो जाएगा। और यहाँ पे काली गेंद कितनी है, यहाँ पे लिखिएगा काली गेंद बराबर, काली गेंद कितना है आपका आठ है। यहाँ पे सिंपल लिखना है काली गेंद आने की प्रायिकता, आपको लिखना है काली गेंद आने की प्रायिकता, आने की प्रायिकता बराबर। तो देखिए प्रायिकता बराबर क्या होता है, आने की संभावना बटे कुल संभावना। तो कुल संभावना कितना 18 है, यानी थैले में 18 गेंद रखा हुआ है। अब हाथ डालेंगे तो कोई भी 18 में से निकल सकता है, लेकिन कंडीशन दिया गया है कि काली गेंद आने की प्रायिकता हमें निकालना है। तो यहाँ पे क्या करना है, काली गेंद कितना है 8 है, तो आठ ही गुना निकल सकता है, यानी 18 में से केवल 8 गेंदें क्या हो सकती है, काली निकल सकती हैं। तो ये हमारा हो जाएगा काली गेंद आने की प्रायिकता। आप चाहे तो इसको काट के छोटा भी कर सकते हैं, लेकिन हमें निकालना है काली गेंद 9 आने की प्रायिकता। तो यहां पे लिखेगा काली गेंद, काली गेंद 9 आने की प्रायिकता, आने की प्रायिकता तो यहाँ पे याद रखिएगा किसी घटना के घटित न होने की प्रायिकता निकालने के लिए वन में से क्या कर देते हैं, घटना के घटित होने की प्रायिकता को घटा देते हैं। तो यानी वन माइनस क्या हो जाएगा, आठ बटे आपका अट्ठारह हो जाएगा, यहाँ पे लॉस आपका अट्ठारह होगा और यहाँ पे अट्ठारह माइनस आठ होगा, अट्ठारह में से जब आप लोग आठ घटाएंगे तो दस बटा अट्ठारह, तो यही क्या हो जाएगा, काली गेंद नौ आने की क्या हो जाएगा, प्रायिकता हो जाएगा। तो सिंपल कंसेप्ट है, जब भी, भी आपको क्या करना है, नौ आने की प्रायिकता निकालना हो तो सबसे पहले आने की प्रायिकता निकाल लीजिए और उसको वन में से माइनस करेंगे तो नौ आने की प्रायिकता हो जाता है। तो होप आपको ये प्रश्न समझ में आ गया होगा। प्रश्न समझ में आ गया हो तो जल्दी से एक बार वीडियो को लाइक कर देंगे, चैनल पे यदि नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। चलिए आपको कराते हैं नेक्स्ट प्रश्न को। तो यहाँ पे देखिए ना, आप जो प्रश्न नंबर दो आएगा यहाँ तक अंक तक का ही प्रश्न आएगा, चार चार नंबर का प्रश्न आएगा और इसके बाद से प्रश्न नंबर तीन आएगा और प्रश्न नंबर तीन में आपको एक प्रश्न देगा और इसमें अथवा करके देगा, यानी आपको देखिए एक प्रश्न दिया हुआ है और फिर अथवा करके दिया है, तो आप चाहे तो इसको सॉल्व कर सकते हैं, चाहे तो इसको सॉल्व कर सकते हैं। दोनों प्रश्न क्या है, बिल्कुल इंपॉर्टेंट है, वायरल पेपर का है, तो दोनों प्रश्नों को ध्यान दीजिएगा। लेकिन आपको मैं एक प्रश्न का सोल्यूशन आपको करा देता हूँ। ऊपर वाला प्रश्न आप देख रहे हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसी प्रश्न का आपको मैं सोल्यूशन करा रहा हूँ। तो यहाँ पे हमको दिया गया है कोई रेलगाड़ी समान चाल से 90 किलोमीटर की दूरी तय करती है, यात्रा के लिए 30 मिनट कम लगेगा लगता है। जब 15 किलोमीटर प्रति घंटा चाल क्या करता है अधिक कर दिया जाता है, तो रेलगाड़ी की चाल आपको बताना। तो बहुत सिंपल सवाल है, यहाँ पे आपको लिखना है कि माना, सबसे पहले जो पूछता है उसको लिखा जाता है माना रेलगाड़ी, आपको लिखना है माना रेलगाड़ी की चाल यक्स किलोमीटर प्रति घंटा है। इसको आपको क्या करना है, सिंपली मान लेना है। और दूरी देखिएगा, आपको दूरी कितना है, 90 किलोमीटर है। तो सम चाल से चलेगी तब भी उसको 90 किलोमीटर ही जाना है और 15 किलोमीटर प्रति घंटा उसकी चाल में वृद्धि कर दिया जाता है, तब क्या करना है, उसको 90 किलोमीटर ही जाना है। तो यहाँ पे एक बार लिख सकते हैं कि कुल दूरी बराबर कितना है आपके सामने, 90 किलोमीटर। तो यहाँ पे देखिएगा सबसे पहले यहाँ पे आपको लिखना होगा समय, जैसे टी वन लिख लीजिए, टी वन बराबर कितना हो जाएगा, समय बराबर क्या होता है, दूरी बटे चाल। समय कितना होता है, आप चाहे तो लिख भी सकते हैं दूरी बटे चाल। तो दूरी कितना है 90 है और चाल कितना है यक्स है, यानी में जब उसमें वृद्धि नहीं किया गया है तो चाल कितना है एक्स किलोमीटर प्रति घंटा है। तो हमने माना है कि समय क्या हो जाएगा, पहला 90 बटा एक्स हो जाएगा, इसको बना लीजिए समीकरण नंबर एक। उसी प्रकार यहाँ पे लिखना है कि यदि, यदि चाल में, चाल में 15 किलोमीटर प्रति घंटे की वृद्धि हो जाए, की वृद्धि हो जाए, यानी जैसे स्टार्टिंग में जो चाल है कितना है एक्स किलोमीटर प्रति घंटा है, तो यहाँ पे समय हमारा इतना निकल गया। अब मान लेते हैं कि भाई हम चाल में क्या करते हैं एक्स किलोमीटर प्रति घंटा की वृद्धि कर देते हैं, तो चाल कितना था शुरू में एक्स था, और जब वृद्धि करेंगे तो जो चाल यहाँ पे नया चाल निकलेगा वो कितना हो जाएगा एक्स प्लस क्या हो जाएगा 15 किलोमीटर क्या हो जाएगा प्रति घंटा, यानी वृद्धि का मतलब होता है बढ़ाना हो गया। और यहाँ पर भी हम क्या करेंगे समय निकालेंगे, तो यहाँ पे लिखेंगे टी टू बराबर दूरी बटे चाल, तो दूरी वही रहेगा लेकिन चाल हमारा हो जाएगा एक्स प्लस पंद्रह। टी टू हमारा क्या हो गया नब्बे बटा एक्स प्लस पंद्रह हो गया, चूंकि नया चाल हमारा क्या हो गया, एक्स प्लस पंद्रह हो गया। यहाँ पे आपको घंटा चाहे तो लिख सकते हैं, इसको बना लीजिए समीकरण नंबर दो। अब सिंपली देखिए आपको लिखना है प्रश्नानुसार, आपको क्या लिखना है, प्रश्नानुसार। यहीं से आपका क्या हो जाएगा, आंसर आने लगेगा। तो यहाँ पे हो गया प्रश्नानुसार। प्रश्नानुसार में क्या करना है, आपको टी वन को लिख लेना है। तो हमारा टी वन कितना है, नब्बे बटा एक्स है, दोनों को बीच में बराबर लिखना है। और टी टू हमारा है नब्बे बटा एक्स प्लस कितना दिया गया है, पंद्रह दिया गया है। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, हमने बराबर तो लिख दिया है, हमने दोनों समय को आपस में बराबर लिख दिया है, लेकिन दोनों हमारा अभी बराबर नहीं है। प्रश्न में लगा देता हूं, प्रश्न में कह रहा है कि अगर हम क्या करते हैं, पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा क्या करते हैं, में वृद्धि करते हैं, तो हमारा ये जो समय है तीस मिनट कम लगता है। चाल को आप बढ़ाएंगे तो समय कम लगेगा, तीस मिनट अधिक लेता है और ये तीस मिनट क्या होता है, कम लेता है। तो ये तीस मिनट कम है ना, बराबर तभी होंगे जब इसमें क्या करेंगे आप तीस मिनट जोड़ेंगे। क्योंकि ये घंटा में आपका ये जो समय आपका क्या है, घंटा में है, तो तीस मिनट में कितना घंटा हो जाएगा, एक बटा दो। क्लियर है सभी को? जैसे तीस में साठ से भाग करेंगे तो आपका एक बटा दो आएगा। तो हम यहाँ पे तीस मिनट क्या करेंगे, इसमें जोड़ेंगे, तभी दोनों क्या होगा, बराबर होगा। यही आपको समझना है। ये पॉइंट अगर आपको समझ में आ गया तो मान के चलिए पूरा क्वेश्चन आपको समझ में आ गया। तो कुछ नहीं करना है, सिंपल याद रखना है कि भाई दोनों को हम बराबर कब कर सकते हैं, ये तीस मिनट अधिक समय ले रहा है और जब पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा की वृद्धि करें तो तीस मिनट कम समय ले रहा है, तो दोनों बराबर कब हो गए, जब इसमें भी क्या करेंगे हम लोग तीस मिनट जोड़ेंगे, तो सिंपल हो गया। अब यहाँ पे आपको पक्षांतर करना है तो ये आपका हो जाएगा नब्बे बटा एक्स माइनस आपका हो जाएगा नब्बे बटा एक्स प्लस पंद्रह और बराबर आपका हो जाएगा एक बटा दो। सिंपल यहाँ पे हो गया। यहाँ पे आप नब्बे कॉमन ले लीजिए, तो यहाँ पे नब्बे हम कॉमन लेंगे तो हमारे पास बचेगा एक बटा एक्स माइनस एक बटा एक्स प्लस पंद्रह बराबर का हो जाएगा एक बटा दो। और देखिए ये गुणा है, इधर जाएगा तो भाग हो जाएगा, एक बटा एक्स माइनस आपका हो जाएगा एक बटा एक्स प्लस पंद्रह और बराबर हो जाएगा एक बटा, यहाँ पे हो जाएगा नब्बे से जब भाग करेंगे तो यहाँ पे गुणा हो जाएगा दो गुणे कितना हो जाएगा आपका नब्बे हो जाएगा। आई होप आपको यहाँ तक समझ में आ रहा होगा। फिर चलिए यहाँ पे एलसीएम ले लीजिए, तो एलसीएम लेंगे तो एक्स और यहाँ पे हो जाएगा एक्स प्लस पंद्रह और यहाँ से एक्स से एक्स कट जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा एक्स प्लस पंद्रह और यहाँ से ये कट जाएगा आपका एक्स बचेगा बराबर एक बट्टा कितना हो जाएगा एक सौ अस्सी हो जाएगा, नौ दूना अठारह होता है एक सौ अस्सी, यहाँ से एक्स से एक्स कट जाएगा और यहाँ पे हो जाएगा आपका पंद्रह बटा और यहाँ पे नीचे हो जाएगा एक्स स्क्वायर और प्लस का पंद्रह एक्स और बराबर का हो जाएगा हो गया। आप तिर्यक आप गुणा कीजिएगा तो तिर्यक गुणा करेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस पंद्रह एक्स और बराबर यहाँ पे हो जाएगा आपका एक सौ अस्सी में पंद्रह से गुणा करिए तो एक सौ अस्सी यहाँ पे हो जाएगा सत्ताईस सौ। यहाँ पे हमें क्या करना है, सिंपली लिख लेना है और हमारे पास जो इक्वेशन आ रहा है इसको भी पक्षांतर करना है। यहाँ पे हमारा हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस पंद्रह एक्स माइनस आपको हो जाएगा सत्ताईस सौ और इक्वल टू जीरो। अब इसी द्विघात समीकरण को आपको क्या करना, हल करना है। जैसे ही आप लोग हल करेंगे आपके सामने आंसर आ जाएगा। तो हमें देखिए गुणा करने पे लाना है सत्ताईस सौ, आने पे लाना है पंद्रह सौ। तो चलिए इसी का हम क्या करते हैं, गुणनखंड कर लेते हैं। तो सिंपली यहाँ पे क्या करना है, इसका गुणनखंड करना है। तो चलिए देखते हैं गुणनखंड करके हमारे पास कितना आता है। अब यहाँ पे देखिएगा हम साठ में से यदि क्या करते हैं पैंतालीस को माइनस कर देते हैं तो हमारा पंद्रह आ जाएगा, और साठ और पैंतालीस का गुणा करेंगे तो हमारे पास कितना हो जाएगा, सत्ताईस सौ हो जाएगा। इसका गुणनखंड करिए तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर प्लस आपका हो जाएगा साठ एक्स माइनस आपका हो जाएगा पैंतालीस एक्स माइनस यहाँ पे हो जाएगा सत्ताईस सौ। सिंपली क्या करना आपको लिख लेना है। और यहाँ पे देखिए दोनों में क्या कॉमन है, यहाँ पे दो दो का जोड़ा बनाइए और यहाँ पे कॉमन आपका एक्स हो जाएगा, यहाँ पे बचेगा एक्स प्लस साठ और यहाँ से पैंतालीस कॉमन ले लिए तो यहाँ पे बचेगा एक्स प्लस क्या होगा साठ होगा। चूंकि माइनस कॉमन है तो अंदर का चिन्ह बदल जाएगा और यहाँ पे हो जाएगा x plus साठ फिर कॉमन हो जाएगा, यहाँ पे बचेगा x minus पैंतालीस बराबर का जीरो और दोनों को जब जीरो को बराबर करेंगे तो x की वैल्यू एक माइनस साठ आएगा और x की वैल्यू क्या होगा एक प्लस पैंतालीस आएगा। तो माइनस वाले को आपको नहीं लेना है, आपको प्लस वाला ही लेना है। तो रेलगाड़ी की जो चाल यहाँ पे हो जाएगा वो कितना हो जाएगा 45 किलोमीटर प्रति घंटा। यही क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा। I hope आपको ये प्रश्न समझ में आ गया होगा। यहाँ पे मैं फिर से एक बार प्रश्नों को दिखा देता हूँ, आप लोग देख सकते हैं। शुरू से मैं प्रश्नों को दिखा देता हूँ। दोनों समय को हमने निकाला है, फिर यहाँ पे एक बटे दो हमने जोड़ा है ताकि दोनों बराबर हो जाए। सिंपल यहाँ से इक्वेशन बनाया गया और इसी इक्वेशन को हमने क्या किया है, सॉल्व किया है और हमारे पास आंसर आ गया है। तो देख लीजिए सभी लोग, अगर प्रश्न समझ में आ गया हो तो एक लाइक कर देंगे, चैनल पे यदि नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। इसका सोल्यूशन का पीडीएफ नोट आपको ग्रुप में डाल दूंगा तो वहां से आप लोग देख सकते हैं। चलिए आपको कराते हैं अगला प्रश्न। प्रश्न नंबर तीन का हमने पहला वाला प्रश्न आपको करा दिया, दूसरा वाला भी इंपॉर्टेंट, इसको आप लोग देख लीजिएगा और आप लोग को नहीं आएगा तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा। इसके बाद से आपके सामने आता है चार नंबर का प्रश्न और चार नंबर का प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे एक ऊंचाई दूरी का प्रश्न दिया गया तो इसको आप लोग सॉल्व कर लीजिएगा। यहाँ पे अगला जो प्रश्न अथवा करके दिया है त्रिकोणमिति वाला, तो इसका मैं सोल्यूशन आपको करा देता हूँ। तो चलिए यहाँ पे दो प्रश्न दिया है, पहला है और एक और प्रश्न दिया है, दोनों को सॉल्व करेंगे तो आपको छह नंबर का। तो सबसे पहले पहला कराते हैं, फिर इसका दूसरा वाला भी करा देंगे। आपको पहला प्रश्न दिखाई दे रहा होगा। पहला प्रश्न में कह रहा है कि टेन बीस अंश इंटू टेन पैंतीस अंश इंटू टेन पैंतालीस अंश इंटू टेन पचपन अंश इंटू टेन सत्तर अंश की वैल्यू वन दिखाना है। तो हम एल एच एस को उतार लिए हैं और यहाँ पे देखिएगा आपको सेटिंग दिया रहता है, जैसे देखिए बीस और सत्तर को जोड़ेंगे तो नब्बे होगा, पैंतीस और पचपन को जोड़ेंगे तो नब्बे होगा। तो आपको क्या करना है ना, सत्तर के रूप में बदल लेना है और पैंतीस को पचपन के रूप में बदलना है। तो देखिएगा टेन बीस अंश के जगह पे हम लिख सकते हैं नब्बे अंश माइनस सत्तर, भाई नब्बे में से सत्तर घटाएंगे तो बीस आ जाएगा। उसी प्रकार टेन पैंतीस अंश के जगह पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, नब्बे अंश माइनस पचपन, क्योंकि नब्बे में से पचपन घटाएंगे तो हमारा कितना हो जाएगा यहाँ पे पैंतीस हो, पैंतीस हो जाएगा और टेन पैंतालीस अंश की वैल्यू वन होता है। बाकी इसको वैसे लिख लीजिए टेन पचपन अंश इंटू यहाँ पे लिख लीजिए टेन सत्तर अंश। इसको क्या करना है, सेम टू सेम लिख लेना है, किसी एक को ही बदलना है, या तो इसको बदलिए नहीं तो इसको बदलिए, तो हम इसको बदल लिए, फिर यहाँ पे नहीं तो इसको बदलिए, नहीं तो इसको बदलिए, तो हमने पैंतीस वाले को बदल दिया है। और देखिएगा टेन नब्बे अंश माइनस थीटा होता है कॉट थीटा, तो यहाँ पे हो जाएगा कॉट सत्तर अंश इंटू यहाँ पे हो जाएगा, ये भी बदल जाएगा टेन नब्बे अंश माइनस थीटा कॉट थीटा, तो कॉट यहाँ पे पचपन हो जाएगा और टेन पैंतालीस अंश की वैल्यू वन है तो वन से गुणा करेंगे तो वही वैल्यू आएगा, तो यहाँ पे हो जाएगा टेन पचपन अंश यहाँ पे उतार लेते हैं और यहाँ पे हो जाएगा टेन सत्तर अंश। एक हमारा हट जाएगा क्योंकि एक से गुणा करेंगे तो सेम वैल्यू मिलेगा। और यहाँ पे देखिएगा अब एक जैसे वाले को एक पास करना है तो कॉट सत्तर इंटू हो जाएगा टेन सत्तर, यहाँ पे लिख लीजिए, और इंटू यहाँ पे हो जाएगा कॉट पचपन और यहाँ पे हो जाएगा टेन पचपन, ठीक है ना। इसको अलग अलग हम क्या करते हैं लिख लेते हैं। और देखिएगा इन दोनों का जो गुणनफल होता है कॉट इंटू टेन का गुणनफल एक के बराबर होता है और ये भी एक के बराबर हो जाएगा, एक और एक का गुणा करेंगे तो एक हो जाएगा, यही हमारा क्या हो जाएगा आर एच एस हो जाएगा। तो यही हमें सिंपली क्या करना था, प्रूफ करना था। तो चलिए यहाँ पे पहले वाले का सोल्यूशन मैंने करा दिया, सभी लोग देख लीजिए, कहीं डाउट होगा तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछेगा। चलिए इसका एक और प्रश्न दिया गया है, इसका Part–2 वाला भी हम करा देते हैं। यहाँ पे डाल देते हैं सेकेंड और इसको प्रश्न को लिख के आपको सॉल्व कराते हैं। आपके सामने दूसरा वाला ही प्रश्न मैंने लिख दिया है, यहाँ पे एल एच एस बराबर दिया है आर एच एस के बराबर आपको दो लाना है, तो यहाँ पे एल एच एस को हमने उतारा है, तो यहाँ भी आपको क्या करना है नब्बे में से घटा के आपको सॉल्व करना है। तो यहाँ पे लिख लेते हैं साइन, देखिए अड़तालीस की जगह पे आप लिख सकते हैं नब्बे अंश माइनस बयालीस, इसको घटा लीजिए, चूंकि नब्बे में से बयालीस घटाएंगे तो आपका अड़तालीस हो जाएगा, और इंटू सेक बयालीस है तो सेक बयालीस को वैसे लिख दीजिए, प्लस यहाँ भी बदल लीजिए एक को, तो कॉस नब्बे अंश माइनस आपका कितना हो जाएगा बयालीस, और इंटू आपका हो जाएगा कॉसेक, यहाँ दिया है कॉसेक आपका हो जाएगा बयालीस अंश। सिंपली आपको क्या करना है लिख लेना है। चलिए इसके बाद से यहाँ पे देखिए साइन नब्बे अंश माइनस थीटा होता है कॉस थीटा, तो कॉस बयालीस अंश हो जाएगा, इंटू आपका हो जाएगा सेक बयालीस अंश और प्लस कॉस नब्बे अंश माइनस थीटा होता है साइन थीटा, यानी साइन बयालीस अंश हो जाएगा, और इंटू आपका दिया गया है कॉसेक यहाँ पे हो जाएगा बयालीस अंश। तो सिंपली देखिएगा इन दोनों की वैल्यू एक होता है और इन दोनों की वैल्यू भी एक होता है, तो एक प्लस एक कितना हो जाएगा दो, यही हमारा क्या हो जाएगा आर एच एस हो जाएगा। तो सिंपली इस तरह से हम क्या कर सकते हैं ऐसे प्रश्नों का सोल्यूशन कर सकते हैं, और I hope आपको ये प्रश्न समझ में आ गया होगा। चलिए आपको लास्ट प्रश्न कराते हैं, प्रश्न नंबर पांच का सोल्यूशन आपको करा देते हैं। आपके सामने पांचवा प्रश्न दिखाई दे रहा होगा, छह नंबर का प्रश्न। तो यहाँ पे वृत्तखंड का क्षेत्रफल है, तो इसको तो ऑलरेडी मैंने करा दिया, तो इसका मैं सोल्यूशन आपको नहीं करा रहा हूँ। समांतर श्रेणी का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न दिया गया, चलिए इसका मैं सोल्यूशन आपको करा देता हूँ। ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है board exam 2024 के लिए, तो इस प्रश्न को बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। बहुत सारे लोग होते हैं जो इस प्रश्न में क्या होते हैं कंफ्यूज हो जाते हैं, लेकिन बिल्कुल आसानी से क्या होगा आपको समझ में आएगा। तो यहाँ पे देखिएगा सबसे पहले कह रहा है कि यदि किसी समांतर श्रेणी के प्रथम n पदों का योग four n minus n square है तो इसका प्रथम पद क्या होगा। कह रहा है कि प्रथम दो पदों का योग क्या है, पद क्या है। इसी प्रकार आपको तीसरे और दसवें पदों को भी क्या करना है ज्ञात करना है। तो चलिए इसका सोल्यूशन आपको कराते हैं। तो क्या दिया हुआ है, सबसे पहले हमको दिया गया है एस एन बराबर हमको दिया गया है फोर एन और माइनस हमारा क्या हो जाएगा एन स्क्वायर। तो यहाँ पे देखिएगा हम अगर एन के जगह पे एक रखते हैं, एन के जगह पे क्या रखते हैं एक रखते हैं, तो हमारा आएगा एस वन, और एस वन जो होता है ए वन के बराबर होता है, यानी जितना एस वन होगा वही हमारा क्या होगा प्रथम पद हो जाएगा, आपको याद रखना है। तो यहाँ पे अगर एक रखते हैं तो चार गुणे एक और माइनस एक का हो जाएगा होल स्क्वायर, यानी चार माइनस एक यानी तीन, तो तीन हमारा क्या हो गया एस वन हो गया, और वही हमारा क्या हो गया प्रथम पद हुआ। आप याद रखिएगा कि एस वन की जो वैल्यू होता है ए वन के क्या होता है बराबर होता है, इसको क्या करना आपको याद रखना है। इसी प्रकार हम एस टू निकाल लेते हैं। एस टू का मतलब एन बराबर दो रखेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा चार गुणे दो और माइनस हो जाएगा दो का होल स्क्वायर, यानी चार दूना आठ और दो का स्क्वायर चार होगा, यानी हो जाएगा चार। तो एस टू हमारा कितना हो गया चार हो गया। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। चलिए इसके बाद से हम क्या करते हैं आपको ए टू निकाल देते हैं। तो देखिएगा ए टू के लिए क्या फार्मूला होता है, दूसरा पद ए टू बराबर होता है S two minus S one, ये फार्मूला आपको याद रखना है। तो एस टू कितना है चार है और एस वन क्या है तीन है, तो चार में से तीन घटाएंगे तो एक। हमारे पास यहाँ पर देख सकते हैं प्रथम पद तीन हो गया, द्वितीय पद हमारा क्या हो गया एक हो गया, और यहाँ से हम क्या कर सकते हैं सिंपली हम क्या कर सकते हैं डी निकाल सकते हैं। डी क्या होता है सार्वांतर होता है। डी का फार्मूला होता है ए टू माइनस क्या होता है ए वन होता है। तो ए टू कितना है एक है और ए वन कितना है तीन है, तो हमारा क्या हो जाएगा माइनस दो हमारा क्या हो जाएगा सर्वांतर हो जाएगा। तो अगर हमारे पास क्या होता है प्रथम पद पता है, द्वितीय पद पता है और हमारे पास सर्वांतर पता है, तो हम सब कुछ यहाँ पे क्या कर सकते हैं निकाल सकते हैं। तो प्रथम एन पदों का योगफल हमको दिया है, इसका आपको प्रथम पद ज्ञात करना है। तो प्रथम पद तो हमारा तीन निकल गया, दूसरा पद ज्ञात करना है तो दूसरा पद हमारा निकल गया। इसी प्रकार तीसरा और दसवां पद आपको बताना है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है तीसरा पद भी निकालना है। तो चलिए यहाँ पे हम तीसरा पद भी निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे लिख लेते हैं ए थ्री बराबर हमारा फार्मूला होता है ए प्लस टू डी हो जाएगा, क्योंकि फार्मूला होता है A plus N minus one into D. तो एन के जगह पे हमें तीन रखना है, तो तीन में से एक घटाएंगे तो दो, यहाँ पे ए की वैल्यू कितना है तीन है और दो गुणे डी की वैल्यू माइनस दो है, और यहाँ पे हो जाएगा आपका तीन माइनस यहाँ पे चार और घटाएंगे तो हो जाएगा माइनस एक। तो हमारा तीसरा पद कितना हो जाएगा माइनस एक हो जाएगा। आपको याद रखना है। आपको दसवां पद में निकालना है, तो यहाँ पे लिखिए ए टेन बराबर आपका हो जाएगा ए प्लस नाइन डी हो जाएगा। तो ए टेन बराबर कितना हो जाएगा ए की वैल्यू आपका तीन है प्लस नौ गुणे डी की, डी की वैल्यू माइनस दो है, तो यहाँ पे हो जाएगा तीन माइनस नौ दूना अठारह, अठारह में से तीन घटाएंगे तो माइनस पंद्रह। तो यही चीजें हमें क्या करना था निकालना था, और हमसे एनवा पद भी पूछा हुआ है। तो चलिए आपको एनवा पद भी निकाल लेते हैं। तो ए एन बराबर क्या हो जाएगा ए प्लस एन माइनस वन इंटू क्या होता है डी, और यहाँ पे हो जाएगा ए एन बराबर ए की वैल्यू तीन प्लस एन की वैल्यू एन ही रहेगा और डी की वैल्यू आपको माइनस दो लेना है। और सिंपली इसको सॉल्व करिए तो ए एन बराबर हो जाएगा तीन और इसका गुणा करेंगे तो माइनस टू एन और यहाँ पे प्लस हो जाएगा दो और तीन दो कितना हो जाएगा पांच माइनस टू एन, पांच माइनस टू एन हमारा क्या हो जाएगा एनवा पद हो जाएगा। तो इस प्रकार से आपको मैं पूरा सवाल दिखा देता हूं, आसानी से क्या कर सकते हैं, ऐसे प्रश्नों को आप लोग सोल्यूशन कर सकते हैं। तो देख लीजिएगा, सबसे पहले हमने ए वन निकाला है, फिर एस टू निकाला है, फिर ए टू निकाला है, डी निकाला है और इस तरह से जो भी पद हमसे पूछा हुआ था यहाँ पे इजीली हमने क्या किया है, निकाल लिया है। I hope आपको ये लास्ट प्रश्न भी समझ में आ गया होगा। आपको ये प्रश्न समझ में आ रहा होगा प्लीज एक बार वीडियो को लाइक कर देंगे, चैनल पे ना होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। और यहाँ पे मैं बता दूं कि आप लोग इसका Part–1 का वीडियो नहीं देखे तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहां से देख सकते हैं, या स्क्रीन पे आपको वीडियो दिखाई दे रहा है वहां पे क्लिक करके देख सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आपका धन्यवाद।